नमस्कार दोस्तो, क्राइम की तो कई किस्से कहानिया आप लोगों ने सुन रखी होगी, लेकिन आज की कहानी बहुत दर्दनाक और बहुत बहुतिया है एक लड़की अपनी हत्या के बाद बहुत बनकर अपनी ही मोद की गवाई देती है ये कहानी बहुत अजीब है, पहले पुलिस ने जिस बात को हसी में उड़ा दिया, बाद में वो ही बात एक देश के लिए संसनी केज केज की नजर में सामने आई ये होंकों की कहानी है, इस देश में इस से ज़्यादा खोफनाक कोई क्राइम कभी नहीं हुआ आज भी ये कहानी सुनकर लोगों के रोंगटे घड़े हो जाते हैं वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मैं 1999 से कहानी की शुरुवात होती है 14 साल की एक लड़की पुलिस इस्टेशन पोस्ती है और कहती है मैं बहुत परिशान हूँ एक भूत मुझे सता रहा है ये सुनकर पुलिस कर्मी लड़की का मजग बनाते हैं लड़की कहती है ये बात हसने की नहीं है सर ये सच है दरसल जो भूत मुझे दिखता है वो एक ओरत है वो भूत कई बार बिजली के तारों में बंदी हुई दिखती है उसके गले को गोटा जा रहा है पुरे सरीर पर चोड़के निशान है वो मुझे से मदद मांग रही है फिर वो मर जाती है मैं रोज यही सपना देखती हूँ मुझे लगता है किसी ओरत की हत्या हुई है जो इनसाफ चाहती है पुलिस वाले लड़की को वहां से अपने घर वापस भेज़ देते है अगले दिन वो दोबारा पुलिस इस्टेशन पहुच जाती है पुलिस वालों को बच्ची की बात पर यकिन नहीं हो रहा था तब ही 14 साल की बच्ची ऐसी बात करती है कि पुलिस वाले भी सोचने पर मजबूर हो जाते है लड़की केती है कि जो कतल का सपना में देखती हूँ उसमें कई लोग शामिल है जो यूती का कतल कर रहे है ना जाने कतल करने वालों में से मैं भी एक हूँ लड़की की ये बात सुनकर पुलिस वाले भी हेरान रहे जाते हैं अब पुलिस कर्मी लड़की से पूशते हैं कि अच्छा ये बताओ ये कहां का मामला है 14 साल के लड़की बताती है कि कोलून जिले के अपार्टमेंट में यहां कतल हुआ था जिसके बाद पुलिस लड़की को लेकर उसी अपार्टमेंट में पहुशती है और फ्लेट का दर्वाजा खोला जाता है घर के अंदर से अजीब सी बदबुआ रही थी पुलिस ने पूरे घर की तलाशी लेना शुरू किया तो पूरे घर में हेलो केटी नाम की गुडिया भरी पड़ी थी घर में विस्तर पर जलपरी के आकार की विशालकाए हेलो केटी डोल भी पड़ी थी ये आम गुडियों के मुकाबले बहुत बड़ी दिखती थी डोल के अंदर एक इनसानी सिर रखा हुआ था सिर को दिखकर ऐसा लग रहा था कि सिर के साथ बहुत कुछ बुरा हुआ है सिर को पानी में उबाला गया था और उसके टुकडे करने की भी कोशिश की गई थी पुलीस को सिर मिला तो बच्ची की बात पर यकिन हो गया कि यहा कोई कतल हुआ है यही से सामने आई कतली की चोका देने वाली कहानी होंकोंग के इतिहास में ऐसी कहानी ना कभी किसी ने देखी और ना कभी सुनी दरसल कहानी होंकोंग की एक लड़की की है हॉंकोंग में एक मामूली से परीवार में बेदा हुई फेल मेन जो की बचपन से ही अनाथ हो गई थी पेले चायल्ड होम में रही और बड़ी हो गई तो उसे ड्रक्स की लग गई ड्रक्स की लग को पुरा करने के लिए जिसमों फरुसी के धन्दे में आ गई इसी दोरान उसे लगा कि जिन्दगी ऐसे नहीं चलेगी तो उसने नाइट कलब में नोकरी कर ली इसी दोरान उसकी मुलाकात चान मेन लोग से हुई जो की एक ड्रग डिलर था यहीं वज़ा थी कि दोनों में दोस्ती हो गई सब कुछ ठीक चल रहा था कि तभी 1999 अपरेल में फेन मेन की जिन्दगी में तुफाना गया जब फेन मेन चान लोग के घर गई चेन मेन लोग बात्रूम में था इसी दोरान फेन ने लोग का पर्स चूरी कर लिया लोग के पर्स में करीब 4000 अमेरीकी डोलर रखे थे लोग को पता चला कि उसका पर्स फेन मेन ने ही चूरी किया है तो उसे बहुत गुस्ता आया वो ड्रग डिलर था अपरादी किस्म का था लिहाजा उसके कई सूटर भी थे लोग ने सूटरों को कहा कि उसे किट्नेव करके मेरे अपाटमेंट में लाओ लोग ने फेन मेन से कहा कि पेसे वापस करू और अब तुम हमारे लिए जिस्म फरोसी का धंदा करूगी अब फेन मेन को एक फ्लेट में केट कर दिया गया लोग अपने सातियों से फेन मेन का रेप करवाने लगा उसे बंदग बना कर मार पिट करने लगा दिन में गेंग के सदस्त कई बार रेप करते थे सिर को पंचिंग बेक बना कर पीटते थे फेन मेन को सिगरेट से चलाते थे इसी दोरान 14 साल की एक लड़की फोंग भी जिस्म फरोसी के दंदे में आ चुकी थी एक रोज लड़की को भी अपाटमेंट में लाया गया जहां उसने देखा कि फेन मेन पर जूल्म हो रहे थे खाने पिने के लिए मल मुत्र दिया गया था गेंग के सदस्त फेन मेन को एक साथ पचास-पचास पंच मार रहे थे गेंग के लोगों ने फों को भी कहा कि तुम भी मारो उसने भी फेन मेन को पंच मारे मैने भर तक यूँ ही सिलसिला चलता रहा आखिरकार एक दिन अपरेल 1909 को फेन मेन की मोथ हो गई फेन मेन के मरने के बाद लोग को खबर दी जाती है वो बोलता है कि लास के टुकडे करतो लियाज जब बाट टब में लास के टुकडे किये जाते हैं लोग ने अपने गुरगो से कहा कि एसा करो जिससे कहीं लाश की बद्बू ना आए जिसके बाद घर के रखे वर्तनों में सरीर के टुकडों को उबाला जाता है और पकाया जाता है गेंग के लोग उबले अंगों को पोली बेग में डाल कर कच्रे में फिक देते थे हर रोज यही सिलसिला जारी था सरीर के कुछ अंगों को जार में भी रखा जाता था अब फेन मेन का सिर बचा था लिहाजा सिर को भी उबाल लिया गया लोग सोच रहा था कि सिर का क्या किया जाए क्योंकि सिर को भाहर फेकने से लड़की की पेचान हो सकती थी लिहाजा उसने एक मचली के आकार की बड़ी हेलो कृटी डोल मंगवाई हेलो कृटी डोल में सिर रख दिया और वहीं फेन मेन का सिर रख कर उसको सिल दिया अंगों को फेके जाने का सिलसिला जारी था अब मई का महिना आ गया मई के महिने में ही 14 साल के लड़की फोंग को पता चला कि फेन मेन मर चुकी है वो बेचें रहने लगी उसको सपनों में वो ही सब कुछ दिखाई देता था फेन मेन उसके सपने में आकर गिड़गड़ाती थी बिजली के तारों से बंदी फेन मेन जुल मसे थी फेन मेन उससे इंसाफ की गोहार लगाती थी तब जाकर ये 14 सार के लड़की पुलिस इस्टेशन पहुची जाव शुरू हुई पुलिस को सरीर के कई और हिससे मिले मोत की वज़ा साइंसदान तलास रहे थे पोस्ट माडम रिपोर्ट इस बात को साफ नहीं कर सकी कि मोत की वज़ा क्या थी पुलिस ने फोंग को वादा माफी गवा बनाया और पुलिस प्रोटिक्शन दिया बच्ची की गवाई कोट में हुई और कोट ने कहा कि हुभभु जो दर्दनाग कहानी फोंग ने सुनाई है वो सुनने लायक नहीं है जा आज के बाद पुलिस ने तीन लोगों को गरफतार कर लिया गरफतार लोगों में चांड में लोग और उसके दो शूटर सामिल थे अब आदालत में मुकदमत चलने लगा सवाल ये था कि फेन में का कतल हुआ या फिर जुल्म के दोरान उसकी मौत हो गई आदालत ने ये माना कि उसकी मौत कतल करने की नियत से नहीं हुई लोग समेथ तीनों आरोपियों पर में इसलाटर के चार्जिस लगाए गए आदालत ने कहा कि इन्होंने लास के टुकडे किये मास पकाया और सिर को उबाल कर डोल के सिर में डालने जैसा चगन्या परात किया है जो की होंकों के इतिहास में ना कभी देखा गया और ना कभी सुना गया सभी सबूतों और फोंग की गवाई के बाद आदालत ने तीनों आरोपियों को उमर केत की सजा सुनाई दरसल इस कहानी की शुरुवात भूत से हुई थी और पुलिस की जाँच में पूरा संसनी खेच खुला सा हुआ अदालत में जब सैंटिस्ट ने किटी डोल को अदालत में पेश किया तो बहुत गंदा रही थी जबकि लेव में जाँच के दोरान उसमें किसी भी तरह की कोई गंद नहीं थी दूसरी चोकाने वाली बात ये कि जब अदालत में बहुत चल रही थी कि कतल के चार्जिस नहीं लग सकते और बचाओ पक से तीनों आरोपियों को बेकसुर बता रहा था तबी कोट के लाइटे तेजी से जलने बुजने लगी अदालत में सुनवाई के दोरान कई महिलाएं भी शामिल होती थी यहां तक कि जजज ने कहा कि मुझे इन महिलाओं के चेरों में कई बार फेनमेन नजर आती थी यहां तक कि जिस अपाटमेंट में फिनमेन की मोत हुई वहां किरायदारों को अजीबों गरीब चीजे नजर आती थी कई किरायदार तो घबरा कर भाग खड़े हुए यहां तक कि पडोसी भी भाग गए कोई भी इस इमारत में नहीं रहना चाता था लिहाजा 2012 में मालिक की राजामंदी से अपाटमेंट को जमी दोस्त कर दिया गया यह कहानी होंकों के सरकारी दस्तावेज में आज भी दर्ज है इस कहानी को पुरी दुनिया हेलो किटी डोल के नाम से जानती है इस कहानी के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट कर अपनी राय जरूर दें